इस्लाम कबूल है?
कबूल है।
तो ठीक है, कहो हिंदुस्तान मुर्दाबाद।
अशरफ अली।
फ्रेंड सनी देओल और अमीषा पटेल की साल 2001 में रिलीज हुई Gadar Ek Prem katha यादगार फिल्मों में से एक है। आमिर खान की फिल्म लगान के साथ सिनेमाघरों में टकराने के बाद भी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई की थी। फ्रेंड फिल्म गदर को 9 जून 2023 को 4K रेजुलेशन में एक बार फिर से रिलीज किया गया है और फिल्म को दोबारा रिलीज करने पर 2 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। फ्रेंड फिल्म का बजट कितना है, फिल्म पर कितना रुपया खर्च हुआ है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिल्म को किस तरह का रिस्पांस मिला है ये तो हम सभी जानते हैं। फ्रेंड फिल्म ने 22 साल पहले भी रिलीज होकर इतिहास रच दिया था और साल 2023 में एक बार फिर से रिलीज होकर एक बार फिर से इतिहास रच दिया है। फ्रेंड ये फिल्म ऑडियंस को आज भी बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है और यही वजह है कि फिल्म ताबड़तोड़ कलेक्शन कर रही है और कई बड़े रिकॉर्ड अपने नाम कर चुकी है। तो फ्रेंड अगर बात करें फिल्म Gadar Ek Prem katha की तो अनिल शर्मा के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी थी, जिसमें सनी देओल, अमीषा पटेल और अमरीश पुरी मुख्य किरदारों में दिखाई दिए थे। वहीं फिल्म का बजट 19 करोड़ रुपए का था। फिलहाल फ्रेंड फिल्म गदर को दोबारा इसलिए रिलीज किया गया है ताकि गदर 2 की हाइप बढ़ाई जा सके। तो फ्रेंड फिल्म गदर 2 को लेकर जिस तरह का बज देखने को मिल रहा है उससे यही लगता है कि फिल्म गदर 2 काफ़ी बड़े रिकॉर्ड बनाने वाली है। लेकिन फ्रेंड इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिल्म गदर आज अपने 29वें दिन कैसा कलेक्शन कर रही है और अब फिल्म को कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है।
तो फ्रेंड बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप सनी देओल को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
तो फ्रेंड जैसा कि आप सभी को पता होगा आने वाली 11 अगस्त को सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है गदर 2। फ्रेंड सिर्फ 400 स्क्रीनों पर फिल्म गदर को रिलीज किया गया था और फिल्म का जो टिकट प्राइस था वो था सिर्फ 75 रुपये का। लेकिन फ्रेंड बावजूद इसके ये फिल्म 29 दिनों में 3 करोड़ छाछठ लाख रुपए कमा चुकी है। जी हाँ फ्रेंड, 22 सालों बाद दोबारा रिलीज होने के बाद कमाए हैं। फ्रेंड कोई भी फिल्म हो, चाहे प्रभास की फिल्म बाहुबली 2 हो या फिर शाहरुख खान की फिल्म दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे हो, फ्रेंड दोबारा रिलीज होने के बाद इतनी कमाई किसी फिल्म ने नहीं की है। और सबसे बड़ी बात तो यह है फ्रेंड कि इतनी पुरानी फिल्म को इतना ज़्यादा लोग पसंद कर रहे हैं, यानी कि 22 साल पहले जो फिल्म रिलीज हुई थी और आज जब फिल्म को री रिलीज किया गया है तो वैसा ही क्रेज पब्लिक में फिर से देखने को मिला है जैसा 22 साल पहले देखने को मिला था। तो फ्रेंड ये वाकई हैरान कर देने वाली बात है। तो फ्रेंड इससे तो आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब सनी देओल की फिल्म गदर 2 सिनेमा घरों में दस्तक देगी तो किस तरह का रिस्पांस मिलने वाला है। फ्रेंड मुझे लगता है कि गदर 2 फिल्म अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर लगभग 100 से 150 करोड़ रुपए से ज़्यादा की ओपनिंग आसानी से लेने वाली है। लेकिन फ्रेंड आपको कैसी लगी फिल्म Gadar Ek Prem katha, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ फ्रेंड 11 अगस्त को आप फिल्म गदर 2 देखने के लिए जा रहे हो या फिर नहीं।